हेलो एवरीवन, आज की इस वीडियो में हम राज्य उपलब्धि सर्वेक्षण अभ्यास पेपर को सॉल्व करेंगे। जैसा कि आप जानते हैं, नवंबर के मंथ में आपका राज्य उपलब्धि सर्वेक्षण का एग्जाम होगा, तो जिसके लिए आपको प्रिपरेशन करनी है, तो आप इन प्रैक्टिस सेट्स के थ्रू अपनी प्रिपरेशन करेंगे। तो आइए शुरू करते हैं, इस पेपर को सॉल्व करेंगे। तो सबसे पहले ध्यान देंगे कि सभी प्रश्न जो हैं वो एक एक नंबर के हैं। प्रश्नों के सामने चार गोले दिए गए हैं। अपना उत्तर केवल एक गोले को काला या नीला करके देना है। जैसे कि उदाहरण है, जैसे कि आंसर है दो, तो आपको इस तरीके से दूसरे नंबर के गोले को फिल करना है। यदि आंसर तीसरा है तो तीसरे नंबर के गोले को फिल करेंगे। तो आपको जो है गोले को या तो नीले रंग से भरना है या फिर काले रंग से भरना है। तो यहाँ पर देखेंगे, नीचे दिए गए गद्यांश को पढ़िए और एक से पांच प्रश्न के उत्तर दीजिए। तो यहाँ पर ये गद्यांश है, तो इस तरीके से आपको गद्यांश आएगा। वृक्षारोपण यानी कि पेड़ लगाना के सबसे सामान्य उद्देश्यों में से एक वनों को बढ़ावा देना है। पृथ्वी का पारिस्थितिक संतुलन बनाए रखने के लिए वन अत्यंत महत्वपूर्ण है। हमारे ग्रह का एक प्रमुख हिस्सा जंगलों से ढका हुआ है। औद्योगिक युग के आरंभ के बाद से ही वन तीव्र गति से काटे जा रहे हैं। वृक्ष स्वाभाविक रूप से विकसित होते हैं, लेकिन वनों की कटाई के कारण होने वाले नुकसान की भरपाई के लिए हमें अपनी ओर से अपना योगदान देना जरूरी है। इसी प्रयोजन के लिए वृक्षारोपण किया जाता है। वृक्षारोपण की मदद से पेड़ तेजी से उगाए जा सकते हैं। अब प्रश्नों के उत्तर देने के लिए सही विकल्प का चुनाव कीजिए। तो यहाँ पर प्रश्न है, वनों की कटाई का मुख्य कारण क्या है? तो विकल्प दिए गए हैं, औद्योगिक युग, अधिक बरसात के लिए, ठंड से बचने के लिए या फिर उपयुक्त में से कोई नहीं। तो आंसर क्या होगा? औद्योगिक युग, यानी कि आंसर होगा ऑप्शन नंबर फर्स्ट। तो आप जो है इस तरीके से फर्स्ट गोले को भर देंगे। तो आप इसके लिए नीला या काला रंग चुनेंगे। तो आप गोला जो है अच्छी तरीके से भरेंगे पेंसिल से। अब यहाँ पर प्रश्न है, निम्न में से तीव्र का विलोम शब्द क्या है? तो तीव्र का अर्थ होता है तेज, तो तेज का विलोम शब्द क्या होगा? तो यहाँ पर ऑप्शन है भागना, तेज, मंद या फिर गति। तो आंसर होगा ऑप्शन नंबर थ्री। तो आप तीसरे नंबर के गोले को भरेंगे। अब है प्रश्न नंबर तीन, वृक्षारोपण का क्या अर्थ है? तो यहाँ पर ऑप्शन है वृक्ष लगाना, वृक्ष काटना, वृक्ष जलाना या फिर इनमें से कोई नहीं। तो आंसर होगा ऑप्शन नंबर फर्स्ट, वृक्ष लगाना। तो आप यहाँ पर फर्स्ट गोले को जो है भर देंगे। तो आपको गोले जो है वो अच्छे तरीके से भरने हैं। नेक्स्ट है, कौन सा शब्द पृथ्वी का पर्यायवाची शब्द नहीं है? तो यहाँ पर ऑप्शन है धरा, वसुंधरा, धरती, जलज। तो आंसर होगा ऑप्शन नंबर फोर, जलज जो है वो पृथ्वी का पर्यायवाची शब्द नहीं है। तो चौथे नंबर पर आपको इस तरीके से गोला भरना है। अब है प्रश्न नंबर पाँच, वनों की अधिक कटाई से क्या हानि है? तो यहाँ पर ऑप्शन है वायु प्रदूषण होता है, बरसात कम होती है, क और ख दोनों सही हैं या फिर केवल क सही है। तो आंसर होगा ऑप्शन नंबर थ्री, यानी कि क और ख दोनों ही सही हैं। तो आप तीसरे नंबर का गोला भर देंगे। अब है प्रश्न नंबर छः। तो यहाँ पर ये गद्यांश यानी कि कहानी दी गई है। नीचे दी गई कहानी पढ़िए और प्रश्नों के उत्तर दीजिए। शाम का समय था। आंधी और तेज बरसात बंद होने के बाद मनीष तेज कदमों से घर की ओर चल दिया। जब वह घर के पास वाली सड़क पर पहुंचा तो उसने देखा कि एक पेड़ आंधी के कारण टूटकर सड़क पर गिर गया है। उसने टूटे हुए पेड़ पर एक नज़र डाली और घर की ओर चल दिया। घर आने के बाद हाथ मुंह धोकर रात का खाना खाया ही था कि बिजली चली गई। चारों तरफ अंधकार हो गया। मनीष ने लालटेन जलाई। अचानक उसे ध्यान आया कि सड़क पर गिरे हुए पेड़ से अंधेरे के कारण कोई दुर्घटना हो सकती है। कुछ सोचकर वह लालटेन लेकर उसे टूटे हुए पेड़ के पास पहुंच गया और लालटेन को उस टूटे हुए पेड़ पर लटका दिया। अब लालटेन के प्रकाश में टूटा हुआ पेड़ कुछ नजर आने लगा। मनीष के चेहरे पर संतोष था। अब यहाँ पर प्रश्न नंबर छह पूछा गया है कि मौसम कैसा था। तो ये कहानी पढ़ी है, मौसम कैसा था? आंधी और तेज बरसात बंद होने के बाद, यानी कि मौसम बिल्कुल सही था। तो यहाँ पर ऑप्शन है तेज धूप थी, आंधी और तेज बरसात हो रही थी, बर्फ गिर रही थी या फिर उपयुक्त में से कोई नहीं। तो तेज धूप भी नहीं थी क्योंकि रात का समय था। आंधी और तेज बरसात हो रही थी तो आंधी और तेज बरसात भी नहीं थी क्योंकि बंद हो चुकी थी। बर्फ गिर रही थी, ये भी गलत है। तो आंसर होगा ऑप्शन नंबर फोर, यानी कि उपयुक्त में से कोई नहीं। तो आप जो है चौथे नंबर के गोले को भर देंगे। अब नेक्स्ट है पेड़ के टूटने का क्या कारण था। तो यहाँ पर ऑप्शन है आंधी के कारण टूट गया था, लोगों ने तोड़ दिया था, हाथी ने तोड़ दिया था या फिर उपयुक्त में से कोई नहीं। तो आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर फर्स्ट, आंधी के कारण पेड़ जो है वो टूट गया था। तो आपको पहले नंबर का गोला भरना है। अब यहाँ पर अगला क्वेश्चन है अंधकार का विलोम शब्द क्या है? अंधकार अंधेरे को कहते हैं। तो यहाँ पर ऑप्शन है रात्रि, शाम, जलज, प्रकाश। तो आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर फोर, अंधकार अंधेरा। तो अंधकार का विलोम शब्द होगा ऑप्शन नंबर फोर प्रकाश, यानी कि रोशनी। तो आपको चौथे नंबर के गोले को भरना है। अब यहाँ पर अगला क्वेश्चन है मनीष ने टूटे हुए पेड़ पर लालटेन क्यों लटका दी थी? तो यहाँ पर ऑप्शन है ताकि कोई दुर्घटना ना हो जाए क्योंकि अंधेरा हो रहा था, या दीपावली थी, पढ़ने के लिए या फिर खेलने के लिए। तो आंसर होगा ऑप्शन नंबर फर्स्ट, ताकि कोई दुर्घटना ना हो जाए। तो आप जो है पहले नंबर के गोले को भर देंगे।
अब यहाँ पर क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा शब्द पेड़ का पर्यायवाची शब्द नहीं है? तो यहाँ पर ऑप्शन है पौधा, झाड़ी, टहनी, टायर। तो आंसर होगा ऑप्शन नंबर फोर यानी कि टायर। टायर जो है पेड़ का पर्यायवाची शब्द नहीं है। तो आप जो है चौथे नंबर के गोले को भर देंगे। अब यहाँ पर प्रश्न है, चित्र को ध्यानपूर्वक देखिए और प्रश्नों के उत्तर दीजिए। तो आप देख सकते हैं चित्र में क्या है, इस इमारत का क्या नाम है? तो ऑप्शन है हवा महल, ताजमहल, जल महल या फिर श्वेत महल। तो आंसर होगा ऑप्शन नंबर टू यानी कि ताजमहल। चित्र में है ये ताजमहल। अब अगला क्वेश्चन है, इसके आसपास कितनी मीनारें दिखाई दे रही हैं? तो इसके आसपास कितनी मीनारें हैं आप चित्र में देख सकते हैं। इसके आसपास हैं चार मीनारें। तो ऑप्शन है यहाँ पर एक, दो, तीन, चार। तो आंसर होगा ऑप्शन नंबर फोर यानी कि इसके आसपास जो हैं वो चार मीनारें हैं। अगला क्वेश्चन है, ताजमहल बहुत सुंदर इमारत है, इस वाक्य में सुंदर शब्द क्या है? तो यहाँ पर ऑप्शन है संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण या फिर क्रिया। तो आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर थ्री विशेषण। ये जो है ताजमहल की विशेषता बता रहा है, it means ये विशेषण है। तो आप जो है तीसरे नंबर के गोले को भर देंगे। अब यहाँ पर प्रश्न है, इस इमारत के पत्थर का रंग कैसा है? तो यहाँ पर ऑप्शन है सफेद, काला, हरा, नीला। तो कैसा है? ऑप्शन नंबर फर्स्ट यानी कि सफेद रंग जो है इस इमारत का है। अब अगला क्वेश्चन है, महल एक है क्या? संज्ञा, क्रिया, विशेषण, अलंकार। तो आंसर होगा ऑप्शन नंबर फर्स्ट। महल क्या है? महल जो है एक संज्ञा शब्द है। तो आप जो है फर्स्ट नंबर के गोले में भर देंगे। अब यहाँ पर अगला प्रश्न है, खेलते समय मीनम अचानक कहीं गायब हो जाती है। उसके माता पिता पुलिस की मदद लेते हैं। पुलिस कुत्ते के मुंह में मीनम की फ्रॉक देते हैं और उसके पीछे पीछे चलते हैं। पुलिस ने कुत्ते को मीनम की फ्रॉक देकर क्यों भेजा होगा? तो ऑप्शन है यहाँ पर, कुत्ता मीनम को जानता है, कुत्ते को मीनम की फ्रॉक पसंद है, कुत्ता मीनम को उसकी फ्रॉक में उपस्थित गंध के कारण ढूंढ पाएगा, या फिर कुत्ता उस जगह को जानता है जहां से मीनम खोई थी। तो आंसर होगा ऑप्शन नंबर थ्री, कुत्ता मीनम को उसके फ्रॉक में उपस्थित गंध के कारण ढूंढ पाएगा। तो यहाँ पर तीसरे नंबर के गोले को आप भर देंगे। अब है प्रश्न नंबर सेवनटीन यानी कि सत्रह नंबर का प्रश्न है। तो यहाँ पर प्रश्न है, बच्चे गली में दिखाए जा रहे सांप के खेल का आनंद ले रहे हैं। सपेरा इस प्रकार सांप नाच दिखाकर बच्चों का मनोरंजन करता है। क्या सचमुच सांप नाचता है? तो ऑप्शन है, वह बीन की धुन पर नाचता है, वह अपने मालिक के कहने पर नाचता है, वह बस बीन के हिलने के साथ साथ हिलता है, या फिर उसे नाचना अच्छा लगता है। तो आंसर होगा ऑप्शन नंबर थ्री, वह बस बीन के हिलने के साथ साथ हिलता है। अब यहाँ पर अगला क्वेश्चन है, निम्न में से किससे निजात पाने के लिए स्कूलों में आयरन की गोलियां बांटी जाती हैं? तो यहाँ पर ऑप्शन है कीड़ों से, अतिसार से, एनीमिया से, बुखार से। तो आंसर होगा ऑप्शन नंबर थ्री, किससे? एनीमिया से बचने के लिए स्कूलों में आयरन की गोलियां बांटी जाती हैं। अब नेक्स्ट है, मुकुंद ने आज आलू गोभी की सब्जी खाई। खाना खाते समय उसकी आंखों से पानी आने लगा, ऐसा क्यों हुआ? तो यहाँ पर ऑप्शन है आलू गोभी में मिर्च अधिक थी, आलू गोभी में नमक अधिक था, आलू गोभी में नमक ही नहीं था, या फिर आलू गोभी में हल्दी अधिक थी। तो आंसर होगा ऑप्शन नंबर फर्स्ट, आलू गोभी में मिर्च अधिक थी जिसके कारण उसकी आंख से पानी आने लगा। अब यहाँ पर अगला क्वेश्चन है, मिड डे मील में स्कूलों में गेहूं और चावल से बना खाना बांटा जाता है, स्कूलों में भोजन क्यों बांटा जाता है? तो यहाँ पर ऑप्शन है सरकारी नियम के अनुसार, अधिक पैसे होने के कारण, बच्चों का पेट भरने के लिए, या फिर बच्चों में कुपोषण को दूर करने के लिए। तो आंसर होगा ऑप्शन नंबर फोर, बच्चों में कुपोषण को दूर करने के लिए स्कूलों में भोजन बांटा जाता है। अब यहाँ पर अगला क्वेश्चन है, कुलविंदर को बहुत तेज सर्दी हो गई है, उसने ठंड के इलाज के लिए रखा हुआ सिरप पी लिया, उसे इसका स्वाद अजीब लगा और उल्टी हो गई, ऐसा क्यों हुआ होगा? तो ऑप्शन है सिरप के उपयोग की तारीख समाप्त हो गई है, सिरप कड़वा है, सिरप में बदबू आती है, या कुलविंदर का पेट खराब है। तो आंसर है ऑप्शन नंबर फर्स्ट, सिरप के उपयोग की तारीख समाप्त हो गई है। It mean जो सिरप है वो एक्सपायर हो चुका, उसकी डेट जो है वो एक्सपायर हो चुकी है। अब यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन है, दीपक ने मूंग धुली दाल अंकुरित की, लेकिन दो दिन बाद भी दाल अंकुरित नहीं हुई, ऐसा क्यों हुआ होगा? तो ऑप्शन है यहाँ पर दाल अधिक मात्रा में थी इसलिए, या फिर दालों को अंकुरित होने में चार दिन लगेंगे, केवल साबुत दाल ही अंकुरित होती है, या फिर मूंग की दाल अंकुरित नहीं होती है। तो आंसर होगा ऑप्शन नंबर थ्री, केवल साबुत मूंग की दाल ही, जो साबुत दाल होती है मूंग की, वही अंकुरित होती है। अब नेक्स्ट है, यह चित्र क्या दर्शाता है? तो आप यहाँ देख सकते हैं यह चित्र क्या दर्शा रहा है। पौधों के लिए पानी की आवश्यकता होती है, या फिर पानी व्यर्थ बहना चाहिए, या फिर हमें पौधों को पानी नहीं देना चाहिए, या हमें जल से स्नान नहीं करना चाहिए। तो आप देख सकते हैं ये जो पौधा है इसमें पानी दिया जा रहा है, it means पौधों के लिए पानी की आवश्यकता होती है। तो आंसर होगा ऑप्शन नंबर फर्स्ट। तो यहाँ पर आप ऑप्शन नंबर वन में गोला भर देंगे। अब यहाँ पर अगला क्वेश्चन है, एक ट्रैकिंग कैंप में सभी को हॉट चॉकलेट मिल्क परोसा गया, ऐसा क्यों किया गया होगा? तो ऑप्शन है यहाँ पर सर्दी दूर करने के लिए, पेट भरने के लिए, नदी पार करने के लिए, या फिर प्यास बुझाने के लिए। तो आंसर है ऑप्शन नंबर फर्स्ट, सर्दी दूर करने के लिए सभी को हॉट चॉकलेट मिल्क परोसा गया।
अब यहाँ पर अगला क्वेश्चन है, फातिमा जहाँ खड़ी है वहाँ से ठीक पूर्व दिशा में क्या क्या दिखाई दे रहा है? तो आप यहाँ देखेंगे फातिमा जहाँ खड़ी है तो पूर्व दिशा में उसे क्या क्या दिखाई दे रहा है? सूर्य, पर्वत, चांद, पौधे, खेत, पानी, फूल, पहाड़। तो आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर फर्स्ट, उसे सूर्य और पर्वत दिखाई दे रहे हैं। तो यहाँ पर आप फर्स्ट गोले को जो है उसे भर देंगे। अब यहाँ पर क्वेश्चन है, सुनीता ने अंतरिक्ष में हाथ मुंह धोने के लिए तैरते हुए बुलबुले को पकड़कर कपड़े को गीला किया। सुनीता ने ऐसा क्यों किया होगा? तो ऑप्शन है यहाँ पर क्योंकि ऐसा करना अच्छा लगता है, या फिर बुलबुले बहुत हल्के होते हैं, क्योंकि अंतरिक्ष में सब कुछ तैरता है, या फिर पानी के बुलबुले उड़ते हैं। तो आंसर होगा ऑप्शन नंबर थ्री, क्योंकि अंतरिक्ष में सब कुछ उड़ता है, इसीलिए उसने बुलबुले से कपड़े को गीला किया होगा। अब यहाँ पर क्वेश्चन है, तेल के भंडार सीमित हैं, इसे अपने बच्चों के लिए बचाएं, इस नारे में तेल के भंडार को सीमित क्यों कहा गया है? तो ऑप्शन है यहाँ पर तेल खत्म हो गया है, या फिर तेल जमीन के नीचे बहुत धीरे धीरे बनता है, या तेल मशीन द्वारा बनाया जाता है, या फिर अब सारा तेल इस्तेमाल हो गया है। तो आंसर होगा इसका ऑप्शन नंबर सेकंड, क्योंकि तेल जो है वो जमीन के नीचे बहुत धीरे धीरे बनता है। नेक्स्ट क्वेश्चन is, Leh में तासी के घर का ज़्यादातर हिस्सा लकड़ी का बना है, यहाँ पर अधिकतर लकड़ी के क्यों बनाए जाते हैं? It means यहाँ पर घर अधिकतर लकड़ी के क्यों बनाए जाते हैं? तो यहाँ पर ऑप्शन है क्योंकि लकड़ी के बने फर्श और छत ठंड से बचाते हैं, या फिर यहाँ लकड़ी आसानी से प्राप्त हो जाती है, या लकड़ी के बने घर सुंदर लगते हैं, या फिर क्योंकि यहाँ लकड़ी सस्ती मिलती है। तो आंसर है ऑप्शन नंबर वन, यानी कि क्योंकि लकड़ी के बने फर्श और छत ठंड से बचाते हैं। तो आपको जो है ऑप्शन फर्स्ट यानी कि फर्स्ट सर्कल को फिल करना होगा। अब यहाँ पर अगला क्वेश्चन है, लकड़हारे ने आग सुलगाकर चूल्हा जलाया लेकिन आग बुझ गई। लकड़हारे ने अपने मुंह से हवा छोड़कर आग जलाई, उसने फूंक क्यों मारी होगी? तो यहाँ पर ऑप्शन है उसके मुंह में आग थी, या फिर उसके मुंह में हवा थी, या हवा की नमी आग को बुझा देती है, या फिर मुंह से फूंक मारने से ज़्यादा हवा यानी कि ऑक्सीजन आग को मिलती है। तो इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर फोर, मुंह से फूंक मारने से ज़्यादा हवा आग को मिलती है। तो आप जो है फोर्थ ऑप्शन को जो है इसे फिल कर देंगे। अब यहाँ पर क्वेश्चन है, आप एक बैग ले जा रहे हैं और जो सब्जी के छिलकों और इस्तेमाल की हुई चाय से भरा है, आप इस बैग को किस कूड़ेदान में फेंकेंगे? तो यहाँ पर ऑप्शन है नीले कूड़ेदान में, हरे कूड़ेदान में, इनमें से कोई भी, या फिर इनमें से कोई नहीं। तो हम गीला कचरा जो है किसमें डालते हैं? हरे कूड़ेदान में। तो आंसर होगा ऑप्शन नंबर सेकंड। तो आप जो है सेकंड सर्कल को यहाँ पर फिल कर देंगे। अब यहाँ पर क्वेश्चन है, अंजना को एक कागज पर कुछ डिब्बों में रंग भरने को कहा गया। उसने नीचे दिए गए चित्र के अनुसार रंग भर दिए। अब आप उसके भरे रंग के अनुसार भिन्न बनाइए। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, तो यहाँ पर कितने डब्बे हैं, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह। तो इनमें जो है भरे हुए डब्बे कितने हैं, छः। तो इसकी भिन्न कितनी होगी, छः बटा पंद्रह। It means answer होगा ऑप्शन नंबर सेकंड। तो आप जो है सेकंड सर्कल को यहाँ पर फिल कर देंगे। अब यहाँ पर क्वेश्चन है, मीनू अपनी छोटी बहन की अंग्रेजी की किताब पढ़ रही थी। अचानक उसका ध्यान उन अक्षरों को घुमाने पर गया। कौन से अक्षर की आकृति एक सौ अस्सी डिग्री घुमाने पर भी वैसी ही रहेगी? तो यहाँ पर ऑप्शन है जे के बी ओ। तो यहाँ पर आंसर होगा option number four. It means हम यदि ओ को एक सौ अस्सी डिग्री में घुमाएंगे तो ये जो है सेम ही दिखाई देगा। तो इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर फोर। तो यहाँ पर फोर्थ जो सर्कल है इसे फिल कर देंगे। अब यहाँ पर क्वेश्चन है, नीचे दिए गए स्मार्ट चार्ट को ध्यानपूर्वक पढ़िए एवं नीचे दिए गए तैंतीस से सैंतीस के प्रश्नों के उत्तर दीजिए। तो यहाँ पर ये चार्ट है। वन स्टार का मतलब है पचास बच्चे तो क्रिकेट खेलते हैं। कितने बच्चे, यहाँ पर देखेंगे दो स्टार हैं, it means fifty into two equal one hundred. Football पसंद है कितने स्टूडेंट्स को, फिफ्टी इंटू थ्री इक्वल कितना हुआ वन हंड्रेड फिफ्टी स्टूडेंट्स को। निशानेबाजी कितने बच्चों को पसंद है, तो यहाँ पर स्टार कितने हैं, one two three four five, fifty into five equal two hundred fifty. तो टू हंड्रेड फिफ्टी बच्चों को पसंद है निशानेबाजी का खेल। नेक्स्ट है तैराकी, तो तैराकी पसंद है वन हंड्रेड स्टूडेंट्स को। अब यहाँ पर क्वेश्चन है, कौन से दो खेलों में बच्चे बराबर रुचि लेते हैं? तो यहाँ पर ऑप्शन है क्रिकेट तैराकी, निशानेबाजी तैराकी, फुटबॉल तैराकी। तो आंसर क्या होगा, ऑप्शन नंबर फर्स्ट, क्रिकेट और तैराकी। क्रिकेट भी हंड्रेड बच्चों को पसंद है और तैराकी भी। तो यहाँ पर आपको फर्स्ट ऑप्शन में जो है सर्कल करना है, it means इसे फिल करना है। अब यहाँ अगला क्वेश्चन है, क्रिकेट खेलने वाले बच्चों की संख्या क्या है? तो यहाँ पर अभी हमने देखा था क्रिकेट कितने बच्चों को पसंद है, क्रिकेट जो है हंड्रेड स्टूडेंट्स को पसंद है। तो यहाँ पर आंसर होगा ऑप्शन नंबर थ्री, सौ बच्चों को क्रिकेट पसंद है। तो यहाँ पर तीसरे ऑप्शन में जो है आप इस सर्कल को फिल कर देंगे। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है, बच्चों में सबसे लोकप्रिय खेल कौन सा है? तो यहाँ पर देखेंगे सबसे ज़्यादा लोकप्रिय कौन सा खेल है, निशानेबाजी। कितने बच्चों को पसंद है, दो सौ पचास बच्चों को पसंद है। तो यहाँ पर ऑप्शन है फुटबॉल, निशानेबाजी, तैराकी, क्रिकेट। तो आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर सेकंड, निशानेबाजी जो है वो सबसे ज़्यादा बच्चों को पसंद है, तो यहाँ पर सेकंड सर्कल को आप फिल कर देंगे। अब यहाँ पर क्वेश्चन है, फुटबॉल खेलने वाले बच्चों की संख्या बताइए। तो यहाँ पर ऑप्शन है एक सौ पचास, दो सौ पचास, सौ पचास। तो आंसर होगा ऑप्शन नंबर फर्स्ट, एक सौ पचास बच्चों को फुटबॉल का खेल पसंद है। तो यहाँ पर पहले सर्कल में आपको इसे फिल करना है। अब यहाँ पर अगला क्वेश्चन है, निशानेबाजी करने वाले बच्चों और क्रिकेट खेलने वाले बच्चों की संख्या में अंतर बताइए। तो निशानेबाजी जो है वो कितने बच्चों को पसंद है? दो सौ पचास बच्चों को। और क्रिकेट कितने बच्चों को पसंद है? सौ बच्चों को। तो दो सौ पचास से जब सौ को माइनस करेंगे तो कितने बचेंगे? एक सौ पचास। तो आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर फर्स्ट, एक सौ पचास का यहाँ पर अंतर है। अब यहाँ पर अगला क्वेश्चन है, राव्या और अनु ने एक संख्या लिखी पिचानवे हजार सात सौ पच्चीस। राव्या ने सात पर उंगली रखी और अनु ने नौ पर। दोनों संख्याओं का स्थानीय मान निकालने पर किसका स्थानीय मान ज्यादा होगा? तो यहाँ पर ऑप्शन है राव्या का, अनु का, या फिर बराबर, या फिर किसी का नहीं। तो यहाँ पर जो है संख्या कितनी है? पिचानवे हजार सात सौ पच्चीस। अब राव्या ने उंगली रखी किस पर? सात पर। तो सात का स्थानीय मान कितना है? सात सौ। अनु ने रखी नौ पर, तो नौ का स्थानीय मान कितना हुआ? नब्बे हजार। तो किसका ज्यादा हुआ? अनु का। तो आंसर होगा ऑप्शन नंबर टू। तो आप सेकंड सर्कल को जो है यहाँ पर फिल कर देंगे। अब यहाँ पर क्वेश्चन है, दी गई संख्याओं का आरोही क्रम क्या होगा? तो यहाँ पर संख्या है पाँच हजार नौ सौ सतासी, सात हजार आठ सौ उनहत्तर, आठ हजार पाँच सौ उनहत्तर, एक हजार पाँच सौ अठहत्तर, चार हजार पाँच सौ उनहत्तर, एक हजार सत्तावन। तो इसका आरोही क्रम यानी कि इन्हें आपको बढ़ते हुए क्रम में लिखना है। It means सबसे पहले आप सबसे छोटी संख्या लिखेंगे, फिर उससे बड़ी, फिर उससे बड़ी और सबसे लास्ट में आपको सबसे बड़ी संख्या लिखनी होगी। तो इसमें सबसे छोटी संख्या है एक हजार सत्तावन, उससे बड़ी संख्या है एक हजार पाँच सौ अठहत्तर, उसके बाद फिर उससे बड़ी है चार हजार पाँच सौ उनहत्तर, इससे बड़ी संख्या है पाँच हजार नौ सौ सतासी, उसके बाद उससे बड़ी है सात हजार आठ सौ उनहत्तर और सबसे बड़ी है आठ हजार पाँच सौ उनहत्तर। तो इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर फर्स्ट। तो आप पहले सर्कल को फिल कर देंगे। अब यहाँ पर अगला क्वेश्चन है, आपकी कक्षा की लंबाई चालीस मीटर और चौड़ाई तीस मीटर हो तो आपकी कक्षा का क्षेत्रफल क्या होगा? तो यहाँ पर लंबाई कितनी है चालीस मीटर और चौड़ाई कितनी है तीस मीटर है। तो यहाँ पर ऑप्शन है इसका क्षेत्रफल जो है एक सौ बीस मीटर होगा, बारह सौ मीटर यानी कि एक हज़ार दो सौ मीटर, या फिर एक हज़ार दो सौ वर्ग मीटर, या फिर एक हज़ार आठ सौ वर्ग मीटर। तो आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर थ्री, एक हज़ार दो सौ वर्ग मीटर। तो किसी भी स्थान का क्षेत्रफल निकालने के लिए हम क्या करते हैं? तो इसके लिए लंबाई और चौड़ाई की गुणा कर देंगे, यानी कि चालीस की तीस के साथ गुणा कर देंगे। गुणा करने पर कितना आता है एक हज़ार दो सौ। It means हम क्षेत्रफल को वर्ग मीटर में लिखते हैं। तो आंसर होगा ऑप्शन नंबर थ्री। तो यहाँ पर तीसरे सर्कल को आप फिल कर देंगे। अब यहाँ पर अगला क्वेश्चन है, राधा ने मानचित्र पर अपने घर और बस स्टैंड की दूरी देखी, यह नौ हज़ार आठ सौ सत्तानवे मीटर थी। इस दूरी को किलोमीटर में बदलने पर क्या आएगा? तो दूरी कितनी थी नौ हज़ार आठ सौ सत्तानवे मीटर। अब ये है राधा का घर और ये है बस स्टैंड, तो इसकी दूरी है ये। ऑप्शन होगा, यहाँ पर ऑप्शन है नौ किलोमीटर आठ सौ सत्तानवे मीटर, अट्ठानवे किलोमीटर सत्तानवे मीटर, या फिर नौ सौ नवासी किलोमीटर सात मीटर, या फिर नौ हज़ार आठ सौ सत्तानवे किलोमीटर। तो आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर फर्स्ट, इसमें होंगे नौ किलोमीटर आठ सौ सत्तानवे मीटर। तो आपको जो है यहाँ पर फर्स्ट सर्कल को फिल करना है। एक किलोमीटर में होते हैं एक हज़ार मीटर, तो यहाँ पर नौ हज़ार मीटर में कितने किलोमीटर हुए? नौ किलोमीटर, और बाकी कितने बचे? आठ सौ सत्तानवे मीटर। तो इसलिए आंसर होगा ऑप्शन नंबर वन। अब यहाँ पर अगला क्वेश्चन है, नीलेश अपने विद्यालय की लंबाई व चौड़ाई माप रहा है। अगर विद्यालय की लंबाई पचास मीटर एवं चौड़ाई पैंतीस मीटर है तो विद्यालय को चारों ओर से तार लगाने के लिए कितनी लंबी तार की ज़रूरत होगी? तो यहाँ पर ऑप्शन है एक सौ अस्सी मीटर, एक सौ नब्बे मीटर, एक सौ सत्तर मीटर या फिर दो सौ दस मीटर। तो आंसर कितना होगा? ऑप्शन नंबर थ्री, एक सौ सत्तर मीटर। कैसे? विद्यालय की लंबाई कितनी है? पचास मीटर, तो पचास इधर है तो यहाँ भी कितना हुआ? पचास मीटर। चौड़ाई कितनी है? पैंतीस मीटर, तो पैंतीस और इधर भी कितना हुआ? पैंतीस, तो कितना हुआ? पैंतीस और पैंतीस सत्तर मीटर, और पचास और पचास कितने हो गए? सौ मीटर। It means इसकी जो चारों तरफ की लंबाई चौड़ाई है इसे प्लस कर लेंगे, प्लस करने पर कितना आता है? एक सौ सत्तर। It means विद्यालय को चारों ओर से तार लगाने के लिए एक सौ सत्तर मीटर तार की जरूरत होगी। तो इसलिए इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर थ्री।
अब यहाँ पर अगला क्वेश्चन है, दिए गए अंकों से चार अंकों की बड़ी से बड़ी व छोटी से छोटी संख्या बनाओ। तो यहाँ पर अंक है एक पाँच आठ जीरो। तो ऑप्शन है यहाँ पर एक हज़ार पाँच सौ आठ, आठ हज़ार पाँच सौ दस, सेकंड ऑप्शन है एक हज़ार अट्ठावन, आठ हज़ार एक सौ पचास, तीसरा ऑप्शन है पाँच हज़ार आठ सौ दस, एक हज़ार अट्ठावन और चौथा ऑप्शन है आठ हज़ार पाँच सौ दस और एक हज़ार अट्ठावन। तो आंसर क्या होगा? Option number four. It means इससे बनने वाली सबसे छोटी से छोटी संख्या है एक हज़ार अट्ठावन और बड़ी संख्या है आठ हज़ार पाँच सौ दस। तो आंसर होगा ऑप्शन नंबर फोर। तो आप चौथे सर्कल को जो है यहाँ पर फिल कर देंगे। अब क्वेश्चन है निम्नलिखित पैटर्न में अगली संख्या क्या होगी। तो यहाँ पर पैटर्न है पाँच, पच्चीस, एक सौ पच्चीस, छः सौ पच्चीस। तो यहाँ पर पाँच की पाँच में गुणा हुई कितना हुआ पच्चीस, पाँच पंजे पच्चीस। अब पच्चीस की पाँच से गुणा हुई तो कितना हुआ एक सौ पच्चीस। अब एक सौ पच्चीस की फिर यहाँ पर पाँच से गुणा हुई है तो कितना हुआ छः सौ पच्चीस। अब छः सौ पच्चीस की यहाँ पर पाँच से गुणा करेंगे तो कितना आएगा तीन हज़ार एक सौ पच्चीस। तो आंसर क्या होगा ऑप्शन नंबर फोर। तो आप जो है चौथे सर्कल को इस तरीके से फिल कर देंगे। अब यहाँ पर अगला क्वेश्चन है, किस मेट्रो पिलर का नंबर एक हज़ार के ज़्यादा नज़दीक होगा। तो यहाँ पर ऑप्शन है नौ सौ पैंतीस, नौ सौ तिरपन, एक हज़ार दो, एक हज़ार दस। तो एक हज़ार के ज़्यादा नज़दीक कौन सा होगा एक हज़ार दो। तो आंसर होगा ऑप्शन नंबर थ्री। तो आप तीसरे सर्कल को जो है यहाँ पर फिल कर देंगे। तो इस तरीके से आप इस प्रैक्टिस सेट को सॉल्व करेंगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट प्रैक्टिस सेट के साथ। If you like this video, please like and share, and if you are new on this channel, please subscribe the channel. Thank you.